Hello kids, welcome to my channel. आज हम आपको बंदर और मगरमच्छ की कहानी सुना रहे हैं। आपने शायद ये पहले भी सुन रखी होगी अपने मम्मी पापा से या दादा दादी से। चलिए आज मैं आपको सुनाती हूँ। बंदर और मगरमच्छ। नदी के किनारे जामुन के पेड़ पर एक बंदर रहता था। उसकी मित्रता नदी में रहने वाले मगरमच्छ से हो गई। बंदर मगरमच्छ को रोज खाने के लिए जामुन देता था। एक दिन मगरमच्छ कुछ जामुन अपनी पत्नी के लिए ले गया। मीठे जामुन खाकर उसकी पत्नी ने सोचा कि रोज मीठे फल खाने वाले बंदर का दिल कितना मीठा होगा। उसने मगरमच्छ से बंदर का दिल खाने की जिद की। मगरमच्छ ने एक चाल चली और बंदर को अपने घर भोजन पर चलने के लिए कहा। बंदर खुशी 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 मगरमच्छ की पीठ पर बैठकर उसके घर चल दिया। मगरमच्छ ने बीच नदी में पहुंचकर अपनी पत्नी की सभी बातें उसे बता दी। बंदर यह सुनकर घबरा गया, लेकिन उसने अपना धैर्य नहीं खोया। वह बोला, अरे अरे मगरमच्छ भाई, तुमने मुझे पहले ये बात क्यों नहीं बताई? मैंने अपना दिल पेड़ की खोकर में संभाल कर रखा है। अब मुझे जल्दी से वापस ले चलो, जिससे मैं अपना दिल तुम्हें दे सकूँ। मूर्ख मगरमच्छ उसकी बातों में आकर वापस मुड़ गया। पेड़ के पास पहुँचते ही बंदर छलांग लगाकर पेड़ पर चढ़ गया। बंदर ने मगरमच्छ को उसकी धोखेबाजी और मूर्खता दोनों के लिए धिक्कारा और हमेशा के लिए उससे मित्रता तोड़ दी। तो इस कहानी में हमें ये समझ में आया है कि हमें कभी भी मूर्ख लोगों को और धोखेबाज लोगों को अपना दोस्त नहीं बनाना चाहिए। उसने उसको हमेशा मीठे जामुन खिलाए और वो उसी की जान लेने पर आतुर था। तो उसने अपनी बीवी के कहने से उसको खाने की इच्छा ज़ाहिर करी और उसे खिलाने के लिए अपनी पत्नी को, बंदर को वो अपनी पीठ में बिठा के ले गया बिना उसे सारी बात बताए। आधे रास्ते में उसने बात बताई उसको और उसके बाद जब उसको मालूम चला, उसने बड़े धैर्य के साथ बड़े मतलब उसने अपना धैर्य नहीं खोया, बिल्कुल भी वो घबराया नहीं और उसने बड़ी चालाकी से बंदर ने अपनी जान बचा ली। तो आपने देखा कैसे हमें धोखेबाज और मूर्ख लोगों के साथ रहने का नुकसान होता है। इसीलिए हमें कभी भी धोखेबाज और मूर्ख लोगों के साथ दोस्ती नहीं करनी चाहिए। इससे हमें ये शिक्षा मिलती है, धोखेबाज मित्रों से बचकर रहना चाहिए। तो आपको कैसी लगी ये बंदर और मगरमच्छ की कहानी? अगर आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। एक और नई वीडियो लेकर हम जल्द हाजिर होंगे। तब तक अपना ख्याल रखिए and keep watching learn with fun by Shabnam. Thank you.